आज ही कर्नाटक में एक भाजपा के नेता ने महिला के साथ रेस्ट हाउस में बुलाकर बलात्कार किया है। इसी प्रकार की अनगिनत घटनाएं हैं जो अपराध दर्ज नहीं होते। ये इसमें कड़ा से कड़ा कानून लागू होना चाहिए।
तुरंत उस अपराधी को तुरंत जिंदा जला देना चाहिए। और जिसके परिवार के हुआ रहता है वो दुखी रहते हैं, रोते रहते हैं, ऐसा हो जाता है कि सुसाइड करने तक का मौका हो जाता है।
अभी अभी का जो चल रहा है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी बचेगी ही तब ना पढ़ेगी बेटी।
छत्तीसगढ़ के लचर कानून व्यवस्था और महिलाओं पर बढ़ते अपराध को लेकर कांग्रेस आज प्रदर्शन कर रही है। Bilaspur में भी बड़ी संख्या में महिलाएं प्रदर्शन में शामिल हुई हैं और देखिए लगातार ये यहाँ पर विरोध जो है महिलाओं का जारी है। लचर कानून व्यवस्था को लेकर महिलाएं लगातार यहाँ पर सवाल खड़े कर रही हैं, नारेबाजी कर रही हैं और सीधे तौर पर तमाम जो कांग्रेस की महिलाएं हैं इनका कहना है कि सरकार कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था को संभालने में, सुधारने में फेल है। सीधे बात करते हैं, यहाँ पर महिला नेत्रियां हैं, सीधे उनसे बात करते हैं। क्या लगता है जिस तरह से कानून व्यवस्था को लेकर आप लोग सवाल खड़े कर रहे हैं और इस समय सबसे ज्यादा जो सवाल उठ रहा है महिलाओं के सुरक्षा को लेकर, क्या कहना चाहेंगे आप?
बिल्कुल ये बात बिल्कुल सत्य है और कटु सत्य है कि महिलाओं पे जो अपराध हैं वो दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ में नहीं, हमारे देश में भी। आज ही कर्नाटक में एक भाजपा के नेता ने महिला के साथ रेस्ट हाउस में बुलाकर बलात्कार किया है और उसके ऊपर एफ I R दर्ज हुई है। इसी प्रकार की अनगिनत घटनाएं हैं जो अपराध दर्ज नहीं होते या अगर दर्ज होते हैं तो ऐसा हो जाता है कि उनको छूट छोड़ दिया जाता है अपराधियों को और उनकी सजा कम कर दी जाती है। ये इसमें कड़ा से कड़ा कानून लागू होना चाहिए और
बिल्कुल कड़ा कानून लागू होना चाहिए, क्या कहना चाहेंगे आप?
कड़ा कानून लागू होना चाहिए। जैसे नागालैंड में तुरंत उस अपराधी को तुरंत जिंदा जला देना चाहिए। भाई ऐसा अपराध हमेशा होता है, जांच पड़ताल करते करते वो तो मौज करते रहते हैं और जिसके परिवार के हुआ रहता है वो दुखी रहते हैं, रोते रहते हैं, ऐसा हो जाता है कि सुसाइड करने तक का मौका हो जाता है। तो ऐसा करिए, ऐसा शासन लाइए, ऐसा कानून लाइए कि जो भी ये ये दुर्भावना, दुष्टाई को यानी जो भी कर रहा है उसके ऊपर कड़ी से कड़ी कानून लागू।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो केंद्र में बैठी और हमारे राज्य छत्तीसगढ़ में भी है, उन्होंने बहुत जोर शोर से नारा दिया था कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन ना ही वो बेटी बचा पा रहे ना बेटी पढ़ा पा रहे। का, कानून व्यवस्था लचर हो चुकी है। सात महीने में लोग हाहाकार कर रहे हैं, पूरा भूचाल मचा हुआ है, लोग परेशान है, महिलाएं असुरक्षित है। आज भी दिन डूबे भी निकलते हैं, मतलब ये हो गया, लगता है अठारह सौ की सदी में हम लोग चल रहे हैं, लग ही नहीं रहा है कि इक्कीसवीं सदी में हम लोग हैं। इसलिए ये कानून व्यवस्था को कड़ी करना चाहिए और तुरंत सजा दीजिए। अगर आप डिले कर रहे हो सजा देने में तो लोगों का कानून व्यवस्था से विश्वास उठ रहा है।
जी सरकार किसी का भी रहे, जो बलात्कारियों हैं उसके लिए कठोर ही कानून होना चाहिए और अभी अभी का जो चल रहा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी बचेगी ही तब ना पढ़ेगी बेटी।
बहुत ज़्यादा ऐसे केस बढ़ चुके हैं अब तो। आ, जैसे आठ महीने का इनका शासनकाल है अभी बीजेपी वालों का, इन्हीं लोग नारा देते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, मगर बेटी बचेगी तब तो पढ़ेगी ना, या फिर कुछ होगा। महिलाओं की इतनी बदतर स्थिति इससे पहले नहीं थी। इस सब पर रोक लगाने के लिए इन, इनको एक कड़ा कानून लाना चाहिए। और ऐसे फैसलों में जैसे कि आज ही पेपर में आया कि किसी का तेईस साल बाद चौबीस साल बाद इसका फैसला सुनाया जाता है, ये नहीं होना चाहिए। इसको तत्काल एक महीने या दो महीने के अंदर ही इसका फैसला आना चाहिए। जब लोगों का रूह कांपेगा इसकी सजा पा करके, तभी इस पर कुछ हो सकता है। तो लगाम लगाने के लिए सरकार को चाहिए कि महिलाओं बेटियों को अगर सुरक्षित रखना है, पढ़ाना है, आगे बढ़ाना है, तो पहले उनकी सुरक्षा निश्चित की जानी चाहिए।
बिल्कुल एक गंभीर सवाल है, जिस तरह से लगातार यौन उत्पीड़न के मामले बढ़ रहे हैं, अब महिला अपराध के मामले बढ़ रहे हैं, ऐसे में तमाम महिलाओं का यही मानना है कि सरकारें किसी की भी हो, कार्रवाई जो है वो तुरंत होना चाहिए और ऐसे जो भी अपराधी हैं उन पर सख्त से सख्त एक्शन लेना चाहिए। सरकार को एक ऐसा कठोर कानून बनाना चाहिए ताकि ऐसे अपराधों पर लगाम लग सके। कैमरा सतीश मिश्रा के साथ जितेंद्र थवाईत, I B C twenty four, Bilaspur.